हलो दोस्तो कैसे आप सब लोग? आई हो आप सब लोग बढ़िया ही होंगे तो दोस्तो आज हम अपनी गाड़ी के मेटर में जलने वाली एक टेंपरेशर की लाइट के बारे में बात करना चाहेंगे अब से यह देखिए यह जो टेंपरेशर की लाइट है blue color की इसका मतलब क्या होता है जैसे हम ignition on करते है सुबह सुबह ये light आती है blue color में तो blue color का मतलब है कि अभी आपकी गाड़ी ठंडी है और आपने इसको थोड़ी देर के लिए start रखना है और जब तक कि आपका blue color का sign चला नहीं जाता आपको इस गाड़ी को start रखना है RPM की जो ये सुई है अभी तो दोस्तो दिन है तो दिन में ये सुई जादा उपर नहीं जा रही है नहीं तो normally क्या होता सुबह सुबह हम start करते हैं तो ये 2000 RPM से तो थोड़ी देर के लिए सुई तो अभी फिलाल ये 1500 RPM पे है या धीरे धीरे जैसे आप इसको गाड़ी को फिलाल आपने on रखना है अभी गेर डाल ये गाड़ी को चलाना नहीं है कब तक नहीं चलाना जब तक की ये जो आपकी सुई है ये 1000 पे या 1000 से थोड़ा सा नीचे यहां तक नहीं आ जाती है और उसके बाद ये आपका जो temperature का जो sign है ये इस टाइम पे blue color का है blue color का इसलिए है क्योंकि इस टाइम पे गाड़ी ठंडी है अभी रात का टाइम तो नहीं था मैं सुबह office आ चुका हूँ office आके मैंने गाड़ी यहां पे खड़ी कर दी थी और अब 4-15 हो गया है अब थोड़ी दिर में मैं घर के अब निकलोंगा तो उससे पहले मैं पांच मिनट के लिए अपनी गाड़ी को स्टार्ट रखोंगा ताकि यह engine का जो oil है पूरे engine में रमा हो जाए पूरा engine को cover कर ले अब यह देखिए यह rpm की जो सुई है यह धीरे धीरे automatically नीचे आ रही है यह दोस्तों क्या होता है हमारी गाड़ी में जो अब नई गाड़ी आ रही है वो smart technology में के उसमें आ रही है काफी ज़्यादा smart technology यूज की जाती है पहले की गाड़ियों में आप देखते होंगे कि हम जब self मारते थे उसके साथ में हमें accelerator भी प्रेस करना पड़ता था बट आज के टाइम पे जो गाड़ियां आती है उसमें fuel injection या यह सब चीज़ें technology काफी यूज की जाती है तो इसमें हमें self देने के साथ accelerator करने की ज़रूरत नहीं है यह automatically fuel inject करता है और गाड़ी को start करता है accelerator देने की ज़रूरत नहीं होती तो पुल मिला के बताने का मतलब आपका यह है कि जैसे ही आप सुबह सुबह self मारते हैं तो आपकी यह जो RPM की सुई है यह 2000 यह 2000 से थोड़ा सा नीचे से start होगी तो उससे पहले आपको कोई भी accelerate नहीं करना है जब तक आपकी यह RPM की सुई एक या एक से थोड़ा सा नीचे नहीं आ जाती अब इस टाइम यह एक से थोड़ा सा नीचे आ चुकी है अगर आपके पास थोड़ा सा time और है तो आप थोड़ा time और रुख सकते हैं जब तक यह आपका temperature का sign चला ना जाया जब तक आपकी गाड़ी पूरी normal position में ना आ जाया blue color के sign का मतलब है कि आपकी गाड़ी ठंडी है और red color के sign का मतलब है आपकी गाड़ी बहुत ज़्यादा heat हो चुकी है बहुत ज़्यादा गरम हो चुकी है गाड़ी का इन्टिरियर गरम होने से नहीं है गाड़ी के इंजन से है यह sign आपका दिखाता है इस टाइम आपका इंजन cool condition में है तो जब तक यह sign चला नहीं चाहता जब तक आपको गाड़ी नहीं चलानी चाहिए नहीं तो आप ये जो सुई यहां से यहां तक आ जाएगी उसके बाद आप गाड़ी चला सकते हैं और ये जो blue color का temperature का sign है ये मुश्किल से आप एक किलो मेटर भी अगर आप गाड़ी चलाएंगे वैसे तो उससे पहले ही चला जाता है बट एक किलो मेटर मान लेते हैं गर्मियों में तो चलो आप जैसे मर्जी यूज़ कर सकते हैं बट सर्दियों में ये चीज़ यूज़ करना बहुत ही ज्यादा important हो जाता है कि आपका जो engine है ओ इंजन ओइल उस पे पूरा cover हो जाए और पूरा उसको अच्छे से पकड़ ले और आपके गाड़ी काफी long time तक आपके engine में कोई problem नहीं आएगी इससे तो फिलाल मैं तो wait करूँगा ये temperature का sign बिल्कुल जाने का तो उसके बाद ही मैं अपने गाड़ी को आगे run करूँगा और सुबह भी मैं सही करता हूँ office से निकलने से पहले और सुबह घर से निकलते वे भी ये देखिए ये आपका temperature का sign चला गया है अब इस time पे इसका proof ये है कि आपकी गाड़ी normal condition में आ गई है ना तो बहुत ज़्यादा ठंडी है ना ही बहुत ज़्यादा गरम है तो अब आप अपनी गाड़ी को चला सकते हैं तो दोस्तो ये थी एक छोटी सी information आपकी गाड़ी के engine के बारे में और temperature के sign के बारे में जिसको नहीं पता होगा कि ये temperature का sign क्या होता है और क्यों होता है उसके लिए एक छोटी सी information बट छोटी बट बहुत सरूरी और बहुत important चीज़ है ये तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी तो लाइक, कमेंट और शेयर करें और सब्सक्राइब करें अपने भाई को थैंक्यू वेरी विए